हमने स्क्रीन पर जो आप ये fertilizer देख सकते हैं, बहुत ही कमाल का fertilizer है और ये आपके गुड़हल के पौधे की ग्रोथ सर्दियों में भी बहुत शानदार कर देगा। मेरा नाम है हार्दिक और आपका एक बार फिर से स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। तो आज की वीडियो में मैं आपको गुड़हल के बारे में पूरी टिप्स भी देने वाला हूँ कि आपको अपने गुड़हल के पौधे में क्या क्या केयर टिप करनी है और कैसे कैसे आपको गुड़हल का पौधे की ग्रोथ सर्दियों में भी अच्छी बनी रहेगी और आपके गुड़हल के पौधे की ग्रोथ भी मेरे गुड़हल के पौधे के जैसे नहीं रुकेगी। मेरे गुड़हल के पौधे में देख सकते हैं इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है, इसमें काफ़ी सारे नए नए पत्तियां भी आ रही है और काफ़ी सारी कलियां भी इसके अंदर आती है, पर इस समय नहीं है। इस समय आप देख सकते हैं कि इसकी ग्रोथ तो काफ़ी अच्छी है पर इसमें कलियां नहीं आ रही, तो कहीं ना कहीं इसमें कुछ ना कुछ पोषक तत्वों की कमी है जिसके कारण ये हमारे अभी तक कलियां इसमें नहीं आ रही है। तो मैं आज आपको खाद भी बताने वाला हूँ और कुछ केयर टिप भी बताने वाला हूँ। सबसे पहली बात तो जो ज़्यादातर सबके साथ होती है, उनकी पत्तियाँ कुछ इस तरह के पीले होकर गिर जाती है गुड़हल के पौधे की। तो ये समस्या इस वक्त सभी के साथ हो रही है क्योंकि रात को हमारे गुड़हल के पौधे को सर्दी महसूस होती है और सुबह थोड़ी धूप निकलती है तो मौसम चेंज के कारण ही हमारी गुड़हल की पत्तियाँ गिरने लग जाती है। ये तो बात नॉर्मल है। और जब आपकी कलियाँ जो कलियाँ होती है वो छोटी सी रहती है और वो खिले बिना ही झड़ जाती है, तो वो आपकी एक समस्या है। तो उसके लिए मैं आज आपको fertilizer बताने वाला हूँ कि आप अपने गुड़हल में ऐसा कौन सा fertilizer डालें जिससे आपके वो समस्या भी दूर हो जाएगी और आपका जो गुड़हल का पौधा है उसकी ग्रोथ भी बहुत मस्त होएगी। आप ऊपर तक देख सकते हैं गमले में कितना अच्छा गुड़हल का पौधा है। इस गुड़हल का पौधे मैंने को मैंने घर पे ही जैसे कि आप देख सकते हो इसकी ग्रोथ अभी काफ़ी अच्छी चल रही है। तो मैं अब आपको बताता हूँ इसके अंदर कौन सा fertilizer डालना है। इस fertilizer बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक लीटर पानी ले लेना है और उसके अंदर वन टेबल स्पून आपको मिला देनी है चाय पत्ती है। जो चाय पत्ती है एकदम फ्रेश चाय पत्ती है जो कि हमारे पौधे के लिए बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी। मैं आपको सही तरीका बता दूंगा जिससे कि आपके पौधे को बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी और आपके पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया खाद बन के तैयार हो जाएगी। बस आपको क्या करना है, या तो आप इसे पाँच से छः मिनट के लिए मिक्स कर लीजिए या दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए और फिर दस मिनट बाद मैं आपसे मिलता हूँ। तो 10 मिनट बाद हो चुकी है और ये हमारा fertilizer है बन के तैयार है। बस अब हमें इसे डालने से पहले करना क्या होगा, हमें हमारे गुड़हल के पौधा है उसकी मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लेनी है, क्योंकि जब भी आप कोई खाद डालें तो उसको थोड़ी बहुत सूखी मिट्टी में और मिट्टी की गुड़ाई करके डालें। तो मिट्टी को अच्छे से सुखाने के लिए आप fertilizer बनाने से एक दिन पहले ही आप इसकी मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। और जो ये आप ऊपर ये लीव्स देख सकते हैं, टी लीव्स ये है जो इस फर्टिल जो हमारे चाय की पत्ती थी उसी के साथ आई थी। तो आ, अगर आपकी चाय की पत्ती में भी टी लीव्स है तो आप इनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब आपका ये fertilizer बिल्कुल तैयार है अपने पौधे को डालने के लिए। fertilizer को अपने गुड़हल के पौधे में आराम से डाल दीजिए, ये आपके गुड़हल के पौधे को कोई भी नुकसान नहीं करेगी। आप फ्रेश चाय पत्ती का भी यूज़ करेंगे अपने प्लांट में तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। ये आपके पौधे को कोई नुकसान नहीं करेगी। I hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो।